नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay. आइए जल्दी से देखें आज के हेडलाइंस। ब्रिक्स का सोलहवां सम्मेलन हुआ समाप्त, कजान घोषणा अपनाई गई, भारत की हुई तारीफ। यूएन का स्थापना दिवस आज, एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं शामिल, दुनिया भर के देशों को एक साथ लाने वाला इकलौता फोरम है यूएन। और लेबनान की मदद को आगे आया फ्रांस, फ्रांस का उपनिवेश रह चुका है लेबनान, इजराइल के हमलों से आर्थिक संकट में डूबा है ये देश। आइए शुरू करें। ब्रिक्स का सोलहवां शिखर सम्मेलन रूस के कजान में समाप्त हो गया है। बैठक के दौरान एक सौ चौंतीस पॉइंट्स वाली कजान घोषणा को अपनाया गया। पूरी घोषणा के केवल एक पॉइंट में Ukraine War का जिक्र किया गया है। The Institute for the Study of War के मुताबिक भले ही रूस ब्रिक्स के सम्मेलन की अध्यक्षता कर रहा था, लेकिन युद्ध के मसले पर वैश्विक नेताओं की सहमति बनाने में वो नाकामयाब रहा। रूस ने यूक्रेन की संप्रभुता को नकारते हुए NATO के विस्तार को काउंटर करते हुए यूक्रेन पर आक्रमण को जस्टिफाई किया है। कजान घोषणा में मिडिल ईस्ट द्वारा इजराइल में लिए जा रहे एक्शंस की भी आलोचना की गई। साथ ही घोषणा में South Sudan में चल रहे सिविल वॉर को भी डिस्कस किया गया है। साथ ही पश्चिमी देशों द्वारा एकतरफा लगाए गए प्रतिबंधों को लेकर चिंता जाहिर की गई है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय ढांचे में सुधार की जरूरत बताई गई है। ब्रिक्स ग्रेन एक्सचेंज नाम से एक ग्रेन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के गठन की भी बात की गई है। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस के निर्माण में भारत की भूमिका को हाईलाइट किया गया है। एक मजबूत IMF यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की बात भी कही गई है। ब्रिक्स देशों और उनके व्यापारिक साझेदारों के बीच वित्तीय लेन देन में स्थानीय मुद्राओं के उपयोग की भी तारीफ की गई है। 24 अक्टूबर का दिन दुनिया भर में यूएन के स्थापना दिवस के तौर पर मनाया जाता है। यूएन यानी United Nations 24 अक्टूबर 1945 को अस्तित्व में आया था। एक सौ तिरानवे सदस्यों वाला यह संगठन UN Charter से दिशा निर्देशित होता है। बदलते वक्त के साथ यूएन में भी तब्दीली आई है, लेकिन एक बात इसकी स्थापना से लेकर आज तक बरकरार है। यूएन पूरी पृथ्वी पर एकमात्र ऐसा स्थान है जहां दुनिया भर के देश साझी समस्याओं के लिए एक जगह आके समाधानों पर बात करते हैं। यूएन में वर्तमान में एक सौ तिरानवे देश सदस्य हैं। सबसे हालिया सदस्य है South Sudan, जो 2011 में यूएन का सदस्य बना। सभी यूएन के सदस्य UN General Assembly यानी महासभा के भी सदस्य होते हैं। किसी भी नए सदस्य को यूएन में दाखिल करने का निर्णय जनरल असेंबली सुरक्षा परिषद की सिफारिशों पर लेती है। Secretary General यूएन के चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होते हैं। Secretary General की नियुक्ति भी जनरल असेंबली के द्वारा Security Council की सिफारिश पर की जाती है। ये नियुक्ति पांच सालों के लिए होती है। साथ ही दोबारा नियुक्ति का भी प्रावधान है। वर्तमान में पुर्तगाल के Antonio Guterres इस पद पर हैं। वे 1 जनवरी 2017 को इस पद पर काबिज हुए थे। जून 2021 में उन्हें दूसरे कार्यकाल के लिए नियुक्त किया गया है। यूएन के प्रमुख अंगों की बात करें तो यूएनजीए यानी UN General Assembly, Security Council यानी सुरक्षा परिषद, the Economic and Social Council यानी सामाजिक और आर्थिक परिषद, द ट्रस्टीशिप काउंसिल और यूएन सेक्रेटेरिएट इसमें शामिल हैं। अब हम एक एक करके यूएन के इन ऑर्गन्स को देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यूएनजीए यानी यूएन के जनरल असेंबली की। यूएन का एक प्रमुख नीति निर्माता अंग है जनरल असेंबली। ये सभी सदस्य देशों को बहुपक्षीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक प्लेटफॉर्म मुहैया कराता है। इसमें शामिल सभी एक सौ तिरानवे देशों के वोट की वैल्यू बराबर होती है। यूएनजीए के कुछ प्रमुख कामों की बात करें तो यह सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर Secretary General को नियुक्त करती है। सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों के चुनाव के लिए जिम्मेदार है। यूएन बजट को भी अप्रूव करती है। UN Charter के मुताबिक यूएनजीए वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के उन मुद्दों को देखने के लिए भी जिम्मेदार है जिन्हें यूएन Security Council के द्वारा हैंडल नहीं किया जाता। यूएन के दूसरे अंग की बात करें तो दूसरा प्रमुख अंग है सुरक्षा परिषद। UN Charter के मुताबिक अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना इसकी प्राथमिक जिम्मेदारी है। इसमें कुल पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें से पांच स्थायी होते हैं और दस अस्थायी। इन पांच स्थायी सदस्यों को तो कई बार आपने सुना ही है, चीन, यूएसए, रूस, यूके और फ्रांस। वैसे तो सभी पंद्रह देशों के पास एक वोट होता है, लेकिन पांच स्थायी सदस्यों में से यदि कोई एक भी प्रस्ताव के विपक्ष में वोट दे दे यानी वीटो कर दे तो वो प्रस्ताव पारित नहीं होता। इसे ही वीटो पावर कहते हैं। चार्टर के तहत सभी सदस्य देशों को परिषद के निर्णयों का पालन करना अनिवार्य होता है। आर्थिक और सामाजिक परिषद आर्थिक, सामाजिक और पर्यावरणीय मुद्दों पर समन्वय, नीति समीक्षा, नीति संवाद और सिफारिशों के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सहमति वाले विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार एक बॉडी है। इसमें चौवन सदस्य हैं। इनका चुनाव जनरल असेंबली के द्वारा ही होता है तीन साल के लिए। सतत विकास के लिए डिबेट और डिस्कशन के लिए जिम्मेदार ये एक अहम संस्था है। ट्रस्टीशिप काउंसिल की स्थापना 1945 में संयुक्त राष्ट्र चार्टर के तहत ही की गई थी। इसका मकसद 11 ट्रस्ट क्षेत्रों के लिए इंटरनेशनल सुपरविजन प्रदान करना था। उन्नीस सौ चौरानवे तक सभी ट्रस्ट क्षेत्रों ने स्वशासन या स्वतंत्रता प्राप्त कर ली थी। ट्रस्टीशिप काउंसिल ने 1 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को अपने ऑपरेशन सस्पेंड कर दिए थे। इसके अलावा आईसीजे यानी यूएन का एक प्रमुख जुडिशियल ऑर्गन, इसकी स्थापना 1945 में UN Charter के द्वारा की गई थी। इसने अपना काम 1946 में नीदरलैंड के द हेग में स्थित पीस पैलेस से शुरू किया था। आईसीजे का मुख्यालय द हेग में ही है। ये यूएन का इकलौता ऐसा ऑर्गन है जिसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में नहीं है। पंद्रह न्यायाधीशों से बने आईसीजे के पास मुख्य तौर पर दो काम हैं। दुनिया के देशों द्वारा अपने आपस के विवादों के लिए दायर की गई याचिकाओं को सुलझाना, इसके अलावा यूएन और उसकी विशेषीकृत एजेंसीज द्वारा विधिक मामलों पर मांगी गई सलाह देना। देखिए, ये वर्ल्ड कोर्ट है, लेकिन दुनिया भर से कोई भी व्यक्ति अपनी याचिका यहां दायर नहीं कर सकता। इसमें केवल यूएन के एक सदस्य देश ही याचिका दायर कर सकते हैं। साथ ही ऐसा नहीं है कि भारत यूएन का सदस्य है तो हम भारत के सिटीजन के तौर पर यहां जाकर मुकदमा दायर कर सकते हों। किसी देश के नागरिक, एनजीओ और निजी संस्था की याचिका को आईसीजे एंटरटेन नहीं करता, लेकिन कोई देश अपने नागरिक के बिहाफ पर किसी दूसरे देश के खिलाफ यहां मुकदमा कर सकता है। इसके अलावा आईसीजे किसी मामले की सुनवाई एक या एक से ज्यादा देशों द्वारा दायर याचिका के बाद ही कर सकता है। मतलब यह कि आईसीजे किसी मामले पर अपनी मर्जी से सुओ मोटो लेकर सुनवाई नहीं कर सकता। क्या आपके मन में कंफ्यूजन है कि आईएएस प्रिपरेशन को कैसे डेस्टिनेशन तक पहुंचाएं? तो जुड़िए UPSC IAS prelims to interview यानी P2I बैच से, जिसमें आपके हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है मौजूद। आप गांव में हैं या शहर में, कोई टेंशन नहीं, क्योंकि इस बैच में आपको मिलेंगी थाउजेंड प्लस आवर्स की लाइव ऑनलाइन कक्षाएं। और आपको पढ़ते समय कोई कॉन्सेप्ट समझ नहीं आ रहा तो भी कोई बात नहीं, मेंटोरशिप प्रोग्राम का लाभ उठाइए और अपने मेंटोर से अपनी उलझन का समाधान पाइए। क्या मैं तैयार हूं? यदि इस सवाल का नहीं मिल रहा जवाब तो टेस्ट सीरीज का मिलेगा फायदा। हर एक टेस्ट से तैयार होगा आपकी सफलता का ब्रिज। ऐसे और भी कई फीचर्स हैं इस कोर्स में जिससे आपको हासिल होगी जीएस में महारत। सो जस्ट गो अहेड, आज ही जुड़िए हमसे, AMRITLIVE कोड का यूज कीजिए और एडमिशन लीजिए, करिए अपने सपने को साकार। 2024 में आयुर्वेद दिवस 29 अक्टूबर को मनाया जाएगा। इस साल आयुर्वेद दिवस दुनिया भर में 150 से ज्यादा देशों के द्वारा मनाया जाएगा। इसकी theme Ayurveda innovations for global health रखी गई है। इस मौके पर AYUSH मंत्रालय नई दिल्ली स्थित All India Institute of Ayurveda A double I A इसमें एक इवेंट भी आयोजित करने की तैयारी में है। सरकार का मकसद आयुर्वेद को वैश्विक स्तर पर एक चिकित्सा प्रणाली के तौर पर विकसित करना है। इसके चलते ए डबल आई ए देश भर में एक पूरे महीने का कार्यक्रम चला रहा है। ध्यान रहे कि भारत में 2016 से आयुर्वेद दिवस का आयोजन धन्वंतरी जयंती यानी Dhanteras के मौके पर होता है। आपको बता दें, भारत में प्रचलित AYUSH प्रणाली में आयुर्वेद, योग, Naturopathy, Unani, Siddha और Homeopathy शामिल है। आयुर्वेद संस्कृत के दो शब्दों से मिलकर बना है, आयु प्लस वेद, जिसका अर्थ है जीवन का विज्ञान। आयुर्वेद दुनिया की सबसे पुरानी समग्र चिकित्सा प्रणालियों में से एक है। इसकी उत्पत्ति लगभग 5000 साल पहले हुई थी और ये आज तक प्रासंगिक है। आयुर्वेद एक होलिस्टिक साइंस है। इसके हिसाब से संपूर्ण स्वास्थ्य से मतलब है मन, शरीर, आत्मा और सामाजिक कल्याण के बीच संतुलन की स्थिति। इसमें बीमारी के केवल लक्षणों का इलाज करने के बजाय बीमारी के मूल कारण को खोजने, उसका इलाज करने पर फोकस किया जाता है। आयुर्वेद के हिसाब से किसी भी तरह की बीमारी, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो, एक तरह के इंबैलेंस यानी असंतुलन के कारण पैदा होती है। आयुर्वेद के बारे में जानने के लिए सबसे बेहतर बुक है चरक संहिता। आयुर्वेद में तीन पिलर्स बताए गए हैं। पहला है आहार, मतलब संतुलित भोजन, निद्रा यानी प्रॉपर स्लीप और ब्रह्मचर्य मतलब एनर्जी का प्रॉपर मैनेजमेंट। आयुर्वेद के हिसाब से इंसानी जीवन में पूरी लाइफस्टाइल इन्हीं तीनों फाउंडेशंस के इर्द गिर्द घूमती है।
लेबनान इन दिनों बड़े संकट से गुजर रहा है। दरअसल लेबनान में इजराइल और हिजबुल्लाह के बीच छिड़ी लड़ाई ने लेबनान के लाखों लोगों को विस्थापित कर दिया, साथ ही 2500 लोगों की करीब मौत हो गई है। इस लड़ाई से लेबनान में आर्थिक संकट गहरा गया है। ऐसे में फ्रांस ने लेबनान की तरफ मदद का हाथ बढ़ाया है। ये घोषणा पेरिस में आयोजित इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस फॉर लेबनान में की गई है। फ्रांस ने लेबनान को 100 मिलियन यूरोज की मदद देने की बात कही है। फ्रांस ने इस मामले में इसराइल की आलोचना भी की। फ्रांस के मुताबिक इस हमले में सिविलियंस मारे जा रहे हैं, जिसका कोई मतलब नहीं है, वो सिविलियंस जिनका कोई दोष नहीं है। लेबनान से फ्रांस का ऐतिहासिक रिश्ता है। लेबनान फ्रांस का उपनिवेश रहा है। इससे पहले इटली और जर्मनी लेबनान की मदद करने की घोषणा कर चुके हैं। आपको बता दें कि लेबनान पश्चिम एशिया में भूमध्य सागर के पूर्वी तट पर स्थित एक छोटा सा देश है। लेबनान अपनी जमीन सीमा दो देशों के साथ साझा करता है, एक तो इसराइल और दूसरा सीरिया। भूमध्य सागर इसके पश्चिम में स्थित है। वहीं साइप्रस के साथ ये मैरीटाइम बॉर्डर या जलीय सीमा साझा करता है। लेबनान की राजधानी बेरूत भूमध्य सागर के तट पर स्थित है। आइए देखें आज का टर्म ऑफ द डे. आज का टर्म ऑफ द डे है राष्ट्रीय कृषि संहिता यानी नेशनल एग्रीकल्चर कोड। भारतीय मानक ब्यूरो बीआईएस एक राष्ट्रीय कृषि संहिता नेशनल एग्रीकल्चर कोड एनएसी तैयार कर रहा है, जो कि कृषि में मानक स्थापित करेगा। जैसे बिल्डिंग्स और विद्युत कार्यों के लिए पहले से कोड्स मौजूद हैं, संहिताएं मौजूद हैं। वहीं बीआईएस ने कृषि मशीनरी और खाद उर्वरक जैसे इनपुट्स के लिए मानक बनाए हैं। एनएसी खेत की तैयारी से लेकर फसल भंडारण तक पूरे कृषि प्रक्रिया को कवर करेगा। साथ ही भविष्य में सुधार के लिए दिशा निर्देश भी देगा। ये संहिता दो भागों में होगी। एक तो सभी फसलों के लिए कुछ जनरल प्रिंसिपल होंगे, दूसरा गेहूं, धान, दालों जैसी फसलों के लिए विशिष्ट मानक होंगे। एनएसी का मकसद किसानों, विश्वविद्यालयों और कृषि अधिकारियों की मदद करना है, जिससे कृषि के बारे में स्पष्ट दिशा निर्देश मिल सके। यह कृषि में इंटरनेट ऑफ थिंग्स जैसी तकनीकों के उपयोग को भी कवर करेगा। बीआईएस ने अक्टूबर 2025 तक एनएसी को पूरा करने का लक्ष्य रखा है। इसके बाद किसानों को इन मानकों का उपयोग करने के लिए प्रशिक्षण दिया जाएगा। आइए देखें आज के रैपिड न्यूज में क्या है खास। एफएओ यानी खाद्य और कृषि संगठन ने कृषि में जल संकट को सुलझाने के लिए रोम घोषणा को अपनाया। एफएओ का कहना है कि 2050 तक दुनिया की आधी से ज्यादा आबादी को पानी की कमी का सामना करना पड़ सकता है, जिसका सीधा असर खाद्य उत्पादन पर पड़ेगा। इस घोषणा में बेहतर नीतियों, वित्त पोषण और जल प्रबंधन पर जोर दिया गया है ताकि खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। 2016 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन में डब्ल्यू ए एस ए जी यानी global framework on water scarcity in agriculture पहल को शुरू किया गया। इसे जल की कमी का सामना करने वाले देशों का सहयोग करने के लिए लाया गया था।
शोधकर्ताओं की एक टीम ने दक्षिण भारत में जंपिंग स्पाइडर की नई प्रजाति तेनकाना की खोज की है। इसका तेनकाना नाम कन्नड़ शब्द से लिया गया है। इसका अर्थ है दक्षिण, जो यह दर्शाता है कि यह प्रजाति दक्षिण भारत और उत्तरी श्रीलंका से संबंधित है। यह शुष्क इलाकों और जमीन पर रहना पसंद करती है। मकड़ी की यह प्रजाति पहले से ज्ञात दो प्रजातियों से काफी समानता रखती है, जिनमें से एक है कैंसेल्टस, जो पेड़ों पर रहती हैं, और दूसरी है मनु, जो जमीन पर रहती है। National education society for tribal students ने अमेजॉन फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम का तीसरा चरण शुरू किया है। इस कार्यक्रम को ई एम आर एस यानी एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूलों के जनजातीय विद्यार्थियों के लिए शुरू किया गया है। यह प्रोग्राम विद्यार्थियों में कंप्यूटर अवेयरनेस को बढ़ाएगा। इस तीसरे चरण में ब्लॉकचेन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कोडिंग और ब्लॉक प्रोग्रामिंग पर ओरिएंटेशन आदि को शामिल किया गया है। इसे आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, ओडिशा, तेलंगाना और त्रिपुरा के 50 एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूलों में लागू किया जा रहा है। इसका मकसद जनजातीय विद्यार्थियों को साइंस टेक्नोलॉजी में करियर बनाने के लिए तैयार करना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आईटीबीपी यानी इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस के तिरसठवें स्थापना दिवस पर बधाई दी। आईटीबीपी की स्थापना 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को हुई थी। वर्तमान में यह बल 3488 किलोमीटर लंबी भारत चीन सीमा की सुरक्षा कर रहा है, जो लद्दाख में काराकोरम दर्रे से लेकर अरुणाचल प्रदेश में जाचेपला तक के क्षेत्र को कवर करता है। इसकी अधिकांश चौकियां 9000 से 18800 फीट की ऊंचाई पर स्थित हैं, जहां अधिकांश समय तापमान शून्य से नीचे रहता है। इसके अलावा आईटीबीपी कई इंटरनल सिक्योरिटी चैलेंज, हिमालय क्षेत्र में प्राकृतिक आपदाओं के लिए फर्स्ट रिस्पॉन्डर और छत्तीसगढ़ में उग्रवाद के खिलाफ अभियानों में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभा रहा है। जिम्बाब्वे क्रिकेट टीम ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर बना दिया है। जिम्बाब्वे ने गाम्बिया के खिलाफ T twenty world cup qualifier में 344 रन का विशाल रिकॉर्ड बना दिया। ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में किसी भी टीम द्वारा किया गया सबसे बड़ा स्कोर है। पिछला रिकॉर्ड नेपाल के नाम था, उसने मंगोलिया के खिलाफ 314 रन बनाए थे। इसके अलावा जिम्बाब्वे ने गाम्बिया को 290 रनों से भी हराया, जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के इतिहास में सबसे बड़े मार्जिन वाली जीत है। भारत भी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे अधिक स्कोर वाली लिस्ट में तीसरे स्थान पर है। भारत ने हाल ही में बांग्लादेश के खिलाफ दो सौ सत्तानवे रन स्कोर किया था। आइए अब जल्दी से देखें बुलेटिन पर आधारित प्रश्न। पहला सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संयुक्त राष्ट्र का स्थापना दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। UN Charter के मुताबिक सभी सदस्य देशों को सुरक्षा परिषद के निर्णयों का पालन करना अनिवार्य है। उपर्युक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक न ही दो। अगला प्रश्न है, रोम घोषणा संबंधित है कृषि में जल संकट से, जल प्रदूषण से, ई वेस्ट प्रबंधन से या फिर ब्रिक्स देशों से।
आइए देखें पिछले बुलेटिन में मैंने आपसे क्या सवाल पूछे थे, उनके सही जवाब क्या हैं। पहला सवाल था, करतारपुर स्थित है नारोवाल पाकिस्तान, गुरदासपुर भारत, अमृतसर भारत या फिर हसन अब्दल पाकिस्तान। सही जवाब है विकल्प ए यानी नारोवाल पाकिस्तान। अगला प्रश्न था, सोलहवीं United Nations बायोडायवर्सिटी कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ हो रहा है? कोलंबिया, ब्राजील, कनाडा या फिर बोलीविया। सही जवाब है कोलंबिया यानी विकल्प ए। तो आज इस बुलेटिन में इतना ही। कल रात नौ बजे आपसे फिर से मुलाकात होगी। इस बुलेटिन को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगर आप इस बुलेटिन की पीडीएफ हासिल करना चाहते हैं, Amrit Upadhyay zero zero seven Telegram channel है जिस पर इसकी पीडीएफ रोजाना मिलती है। और आज जो सवाल मैंने पूछे हैं उनके सही जवाब कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। नमस्कार।